इंडिया में आप ही तीन चर्चे चल रहे हैं एक चल रहे हैं इलेक्शन्स के वारे में बात हो रहे हैं दूसरा है IPL और तीसरा है फोर्ड का कमबैक अब फोर्ड की यह देख रहे हो दो फोर्ड एवरेस जो की इंडेवर के नाम से इंडियल मार्केट में आएगी जो इसका प्लाटिनम वेरियंट है इस इस टॉप वेरियंट है यहाँ पर आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं अगर आप फॉर्चूनर लेने का प्लैन कर दे हो यह एमजी ग्लॉस्टर यहां इस सेग्मेंट की वे और गाड़ी तो थोड़ा से रुक जा और आप पक्का मेरे को वो अब बात कर लेते हैं इसके नहीं लुक्स और नहीं फीचर्स की तो सबसे बड़े तो आप इसकी नहीं प्रॉमिनेंट ग्रिल देख पाओगे जहां पर आपको पॉपर क्रोम की फिनिशिंग मिल जाती है फोड का बड़ा सारा लोगों मिल जाता है प्लैटिनम बैजिंग इस तरफ मिल जाएगी और साथ में आपको स्किर्ट में भी आविसली मल्टी करण मिलेगे बट इंट्रस्टिंग क्या है वो है 360 डिरी कैमरा वो भी विद वॉशर ये भी आपको यहां पर मिलता है विकास इससे आप आफ रोडिंग पर लेगे जाओगे तो खोड़ी गंद लेगे प्रिजेक्टर आपको फॉगलाप्स मिल जाते अगेट अगेन एलीडी में प्रॉम स्राउंडिंग के साथ ग्रेली यह जो मेज़र इसके जादा पूर्ट के लोगों के साथ गारी आटी इतने बड़ी है और जादा बड़ी लगने लग जाते है ग्राउंड के रह आपको अच्छी मिल जाती है, SUV वली, बट अगी इन थोड़ा से मुझे लगते है कि comfort wise suspension अच्छी है, space comfort में थोड़ी सी कम हो जाती है, sideways सबसे जाएं इंट्रस्टिंग आते हैं इसके wheels, alloy wheels, 21 inches के तरफ से आपको मिल जाते हैं, exact section की अगर मैं बात करूं, तो यहाँ पर लिखा गया है, 275-45R21, now that's huge, साथ में मिल जाते हैं आपको factory fitted, आपको proper side step, जो की silver finishing के साथ आते हैं, platinum की badging है, काफी बड़ा chunkier, इसका door, जो है frame मिल जाता है, चाए front ओ, चाए rear, ओर और भी हम electrical resistible, 360 degree camera का camera, इस तरह आपको, I think LED नहीं है, these are halogens, chrome finishing, chrome bidding, उपर भी नीचे भी, और उपर आपको roof rails भी है, वो भी आपको chrome के ही मिलते हैं, अब बार याँ, यहाँ दे रीयर डिजाइन की, यहाँ पर दो तिन चीजे बड़ी अटपटी लग सकते हैं, इस क्या इंटीन है, वो शाक फिन नहीं है, वो माईग्रों इंटीन है, पर इंट्रस्टिंग लिए आप देखो कि इसके defogger, wiper washer, high stop lamp, थोड़ा चोटा, washer इस तरह मिल जाता है, Ford की बड़ी सारी badging है, platinum यहाँ पर लिखा गिया, अगर इंडियन में जब आएगी, तो यहाँ पर endeavor लिखा जाएगा, जिसको glass के अंदर याने की, जो acrylic के अंदर रखा जाएगा, और साथ मैं आपको LED आपको tail lamp मिल दाते, जो कि मुझे कहीं नगी, Ford Mustang की याद दिला रहे है, इसके साथ साथ 360 camera का rear camera, ना भी हो, किसी और वीरिंड में आपको ऐसा rear camera का काम करेगा, प्रॉपर आपको finishing याँ मिल जाती है, जो कि आपको बचा के रखती है, आपकी गाड़ी को अपके luggage से, लीचे भी आपको reverse parking sensors भी मिल जाएगे, average की badging जो कि endeavor की badging हो जाएगी, चलिए अभी इस गाड़ी का interior भी discuss करेंगे, सबसे भी लग आपको स्वागत किया जाता है, इसके 12.4 इंचिस की digital cluster से चोखी, इतना crisp and clear, पोर के display लग रही है, पूरी पूरी पूरी, एंड कमाल का ही आपको सारा algorithm मिल जाता है, यहाँ पर because information के साथ-साथ, आपके पास हमीशा हर एक चीज़ available रहती है, जो भी आपको चीज़ आपको इस screen पर नदर आजाएगी, फिर भी यह कम पड़़ज है, तो यह 12 इंचिस की touchscreen है, obviously यहाँ पर भी आपको बहुत सारे features, बहुत सारे tweaks मिल जाते हैं, आपको इसी screen के पर मिलेंगे, और उसके इलावा, अगर मैं कहूँ, features आपको काफी similar मिलेंगे, wireless charging pad है, यहाँ पर storage space type C, port भी है type A, port भी है cup holders, जो कि एड्जस्टिवल होंगे, इस तरह का आपको gear lever देखने को मिल जाएग, electric parking brake ते साथ-साथ, 4-wheel drive है तो obviously, terrain modes, fraction control, idle start, stop, arking assist मिलेंगे यहाँ पर मिलता है, इसमें automatically गाड़ी जाएग, वो पार्क भी तर लेती आपके लिए, सारे 4-wheel के options, drive modes, यहाँ पर देखने को मिलेंगे, और features wise में AC की controls यहाँ, अब यह चीज़ मुझे personally बहुत अच्छे लगी, कि screen तो चलो बड़ी दी है इन्होंने, बड़ उसके साथ-साथ, आपको proper AC की controls के buttons मिलते हैं, safety के बाद करो तो obviously, basic safety features तो सारे मिलेंगे ही मिलेंगे, जो extra features होते हों वाज़ते, इसके ADAS के multiple safety level features, 9 airbags in the top variant, 7 airbags experience में हैं, जब इंडियन मार्केट में हैं, 99% chance नहीं है कि आपको 9 airbags मिलेंगे, 7 नहीं होने चाहिए, वैसे इस segment में यह चली जाती है, rear seats of the endeavor, काफे सारे function features मिले जाते हैं, interesting ही जाता है, कि पिछले seats भी आपको heated, ventilated यह मिलती है, इंडियन मार्केट में सिर्फ ventilated होंगी, heated नहीं होंगी, interesting आयता है इसके रीचे, USB ports, AC की speed बढ़ाने के लिए, और सबसे important है, 400 Watt का maximum support करने माला proper power plug, यह भी आपको इंडियन मार्केट में offer किया जाएगा, good space, nice recline, although, जितने बड़ी गाड़ी आम थोड़ा से expect करते हैं, कि नीरूम वगरा और मिले बटागे, यहने seat को तोड़ा आगे करोगे, तो वो भी मिली जाएगा, जो AC vents है, वो आपको उपर मिलते हैं, ना कि front में, space good, बहुत बड़ा hump मिल जाता है, 4WD है, यह जो expect हम करी से रहे थे, अब आता है major question, the price and the launch, see the thing is, port India पे वापिस तो आ रहा है, यह तो confirm है, लेकिन scene ऐसे है कि वो कब आता है, और किस प्रड़क्ट के साथ आता है, तो जितना मेरा मान है, यह विले प्रड़क्स नहीं, वो आएंगे new age workers, आने की electric हो सकते है, plug-in hybrid हो सकते है, वो depending करते है, कि किस company साथ वो collaborate करके आते हैं, विकोज अकेले तो नहीं आएंगे, collaboration के साथ ही आएंगे, दूसरा मुझे यह लगता है, कि Ford जो health को बहुत जल्दी चलीगी इंडिया से, जानी नीच यह थी, हाँ वो बीच की ब्रेक ले सकते थे, अगि उनने थोड़ी लंबी ब्रेक ले ली बट कोई वाद ने, क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पर अगर Ford अपने existing products जैने की, EcoSport को तोड़ा सा face lift करता है, Aspire को face lift करता, तो अच्छा इंडिया में चल सकता था, उन थोड़ा लेट लेट अपडेट के उसको वैसे काफी huge losses होगे, and I wish Ford अपने नए products और better products से साथ इंडियन मार्केट में जल्दी आए, pricing again वोई Fortuner वाले लेवल की, बट जब यह launch होती है, उस हिसाब सिसकी price है, तब जो Fortuner वाले प्राइज है, उसे साथ सिसकी price रहेंगी, बट अगिन तब तब Fortuner भी update हो जाएगी, तब उसमें भी A-360 camera, बड़ी sunroof, यह सब आपको मिलेगा ही मिलने ता, तब होगा इसका major competition, महा मुकावला जैसे हम बोलते हैं, So, this was the Ford Everest, the Ford Endeavor, और उमीद है वीडियो अपको अच्छी लगे होगी, इस तरह कि हमने और भी गाडियों की वीडियो बढाएंगे, जो इंडिन मार्केट में लॉंच होने वली हैं, यह हो सकते हैं, तो उनको check out करना ना बोले, मैं आपको आप से अब अगली वीडियो में, Until then, drive safe, take care, love you guys, bye-bye.